Study Himachal की एक और सीरीज़ में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज डिस्कस करेंगे एचआरटीसी कंडक्टर के लिए डिज़ास्टर मैनेजमेंट के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। इस इस जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट के क्वेश्चंस हैं वो हम तीन से चार वीडियो में देखेंगे लगातार। आपको एक क्वेश्चन मैंने प्रीवियस वीडियो में पूछा था, उसका भी आंसर इसी वीडियो में आपको अंत में दे देंगे। चलो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, who is the ex F officio chairman of the National Disaster Management Authority? राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, राज्यपाल, राज्य के राज्यपाल या स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री। देखिए, जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं, पदेन अध्यक्ष होते हैं, वो होते हैं प्राइम मिनिस्टर। ए इसका आंसर होगा। और आपको पता होना चाहिए कि जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है ये किसके अंडर क्रिएट की गई है? डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंदर क्रिएट की गई है। कुछ और इम्पोर्टेंट बात कर लेते हैं इसी इसी क्वेश्चन के रिगार्डिंग। आपसे ये भी पूछा जा सकता है जो भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार है वो कौन है? वो है अजीत डोभाल जी। और भारत के प्रधानमंत्री आपको पता ही है नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी हैं और, और गृह मंत्री हैं अमित शाह जी हैं। ये भी आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Disaster management act was enacted in, आपदा प्रबंधन अधिनियम बनाया गया था, कब बनाया गया था? देखिए, जो आपदा प्रबंधन अधिनियम है इसका जो आंसर होगा 2005 में बनाया गया था। मैंने आपको कुछ इसके बारे में अभी भी बताया, थोड़ा सा और इसको डीपली एक्सप्लेन करते हैं। देखिए, जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, वैधानिक संस्था है जो क्रिएट की गई है डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के अंदर। ठीक है, इतना आपको पता लग गया। अब आगे बढ़ते हैं। ये जो अधिनियम है, कौन सा एक्ट? डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005, ये कब लागू किया गया था? सितंबर, सितंबर, सितंबर 2006 में लागू किया गया था। किसके द्वारा? भारत सरकार के द्वारा। फिर से आपको बता देता हूँ, जो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 है वो भारत सरकार के द्वारा सितंबर 2006 में लागू किया गया था। और क्या डिजास्टर जो मैनेजमेंट अथॉरिटी होती है, ठीक है, ये इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका उद्देश्य क्या है? देखिए, इसका जो मेन उद्देश्य है, जो प्राकृतिक या मानव निर्मित आपदाएं आती हैं उसकी प्रतिक्रिया जो आती है उसमें सहयोग करना है कि उसमें से कैसे निपटना है, ये disaster national disaster management authority का काम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न है कि the National Institute of Disaster Management और NIDM was previously named. भारतीय राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान या NIDM का पहले नाम क्या था? देखिए इसका क्या आंसर होगा, ये होगा National Centre of Disaster Management. National Centre of Disaster Management इसका डी आंसर होगा। जो National Centre of Disaster Management है, ये देखिए फिर से आपको बताता हूँ, जो National Centre of Disaster Management है इसे पार्लियामेंट्री एक्ट 1995 के तहत बनाया गया था। बट फिर इसका जो अभी नाम है, जैसे National Institute of Disaster Management, इसे कि कौन से एक्ट के तहत बनाया गया है? डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट 2005 के तहत बनाया गया है। बट जो इसका आंसर होगा वो होगा डी आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which section of the Disaster Management Act 2005 empower the government of the state to establish state disaster management authority? आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की कौन सी धारा राज्य के राज्यपाल को राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण स्थापित करने का अधिकार देती है? कौन से सेक्शन के ये अंडर आता है बताइए? सेक्शन 11, 14, 18 या 20? इसका होगा सेक्शन 14, तो इसका आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि National Institute of Disaster Management is located at, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान कहाँ पे लोकेटेड है? वो आपको देखने को मिलेगा दिल्ली में, तो ए इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कंस्टिट्यूटेड एज, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन प्रारंभ में डैश के रूप में किया गया था। देखिए इसका जो आंसर होगा सी होगा, सैचुरेटरी बॉडी, सी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following was Prime Minister when Disaster Management Act 2005 was passed by the Parliament? जब आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 संसद द्वारा पारित किया गया था तब निम्नलिखित में कौन प्रधानमंत्री थे? देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा अटल बिहारी वाजपेयी जी। देखिए अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में बात करें, इनका जन्म हुआ था ग्वालियर में जन्म हुआ था, ठीक है, अब मध्य प्रदेश में, उस समय ब्रिटिश इंडिया के अंडर आता था। देखिए इनका जो पहला तीन कार्यकाल रहे हैं, इनका जो पहला टर्म रहा है वो तेरह दिनों का रहा है 1996 में। फिर दूसरी बार ये प्रधानमंत्री बने हैं, जो इनका कार्यकाल रहा है तेरह मंथ का रहा है। ये बने हैं 1998 से लेके 1999 तक।
अ, फिर तीसरा जो कार्यकाल रहा था इनका, ये रहा था जो ये फुल टर्म रहे थे 1999 से लेके 2004 तक ये इनका पूरा कार्यकाल रहा था एज ए प्रधानमंत्री। इन्हें भारत रत्न भी मिला हुआ है 2015 में, पद्म विभूषण भी मिला हुआ है 1992 में, ये भी आपको याद रखना है। और ये जो भारत के टेंथ प्राइम मिनिस्टर बने थे उस समय कौन? Atal Bihari Vajpayee ji. Orissa often faces natural disaster due to cyclone, rainfall, earthquake या ड्रिजल। चक्रवात, वर्षा, भूकंप या बूंदाबांदी। देखिए साइक्लोन इसका आंसर होगा, ए इसका आंसर होगा। देखिए साइक्लोन क्या होते हैं, जब भी किसी भी स्ट्रोम की स्पीड, मतलब कि किसी भी तूफान की स्पीड 74 माइल्स पर हावर से ज़्यादा हो जाती है तब वो साइक्लोन कहलाते हैं। बट जब साइक्लोन की जो स्पीड है 34 नोटिकल माइल्स से पर हावर, नोटिकल माइल्स पर हावर से ज़्यादा हो जाए तो उसको स्पेशल नाम देना पड़ता है, साइक्लोन का कोई नाम देना होता है। अदरवाइज जैसे 74 पर हावर, माइल्स पर हावर है, ठीक है, तो उसको वो हम साइक्लोन ही बोलते हैं। बट जब इसकी जो स्पीड होती है 34 न्यूटिकल माइल्स पर हावर हो जाती है तो इसको हम स्पेशल नाम भी देते हैं इस साइक्लोन का, ये भी याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बर्फानी तूफान किस तरह की प्राकृतिक आपदा है? भूवैज्ञानिक, वायुमंडलीय, जीवमंडलीय, इनमें से कोई नहीं। देखिए बर्फानी तूफान एटमॉस्फेरिक ही होगा, ठीक है, तो वायुमंडलीय इसका आंसर होगा, बी इसका आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए प्रीवियस वीडियो के एक दो क्वेश्चन रह गए थे, वो मैं आपको करवाने वाला हूँ। मोटर वाहन अधिनियम 1988 कब लागू हुआ था? इसका आंसर होगा 1 जुलाई 1989 को लागू हुआ था, तो ए इसका आंसर होगा। एक और क्वेश्चन रहा था वो भी आपको करवा देते हैं। एक ये वाला प्रश्न रह गया था, power of the state government to make rules for conductor licence is provided under which section. Conductor licence के लिए नियम बनाने की किस राज्य सरकार की शक्ति किस धारा के अंतर्गत प्रदान की गई है? इसका जो आंसर होगा सेक्शन 38, तो बी इसका आंसर होगा। ये दो क्वेश्चन थे जो रह गए थे। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day, God bless you all, bye bye.